Hi friends, welcome back to channel. My name is Kishan और दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Google developer student club leads program के बारे में, जिसका दोस्तों अगर आप पार्टिसिपेट करते हो और आप सिलेक्ट हो जाते हो तो आपको Google developer student clubs की तरफ से कुछ इस तरह के swags आपको फ्री में डिलीवर किए जाते हैं, एब्सोल्युटली फ्री। तो वीडियो का अंत तक देखना, मैं आपको पूरा कंप्लीट डिटेल्स एंड प्रोसेस बताने वाला हूँ इस इवेंट से रिलेटेड। आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट्स होगी वो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे शेयर करके बता देता हूँ। ठीक है, आप चाहो तो दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, क्योंकि मैं यहाँ पे आपके लिए रोज नए नए पोस्ट डालता रहता हूँ, बहुत ही नॉलेजेबल पोस्ट होने होती हैं यहाँ पे। तो आप चाहो तो आप यहाँ भी हमें फॉलो कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए अब बात करते हैं इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के बारे में। तो यार Google developer student club leads ये जो प्रोग्राम है, इसके अंदर बेसिकली क्या है कि अगर आपके यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज के अंदर कोई भी gdsc क्लब नहीं है तो आप एज अ लीड अपने कॉलेज के अंदर या यूनिवर्सिटी के अंदर Google developer student club open कर सकते हो। ठीक है, तो बेसिकली ये एक सिंपली एज अ आपको लीडर बनने का मौका या फिर आपको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है gdsc lead ये जो प्रोग्राम है। यहाँ पे देख सकते हो gdsc lead जो है वहाँ पे एक पैशनेट लीडर होते हैं एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के या फिर एक कॉलेज के, जो हेल्प करते हैं अपने पीयर को सीखने में और दूसरे वर्ल्ड वाइड लोगों से कनेक्ट करने में। ठीक है, तो यहाँ पे इन पे इनके बारे में चीज़ें बेसिक डिटेल्स दी हुई हैं, सारी डिटेल्स यहाँ पे दी हुई हैं। आप आओ यहाँ पे आके सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो, बट मैं आपको यहाँ पर ओवरव्यू देने वाला हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाली है। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो उन्होंने बता रखा है कि लीड जो है एज अ वो उनका बेसिकली काम क्या होता है। तो आपको बेसिकली काम करना है कि आपको अपने पर्टिकुलर कॉलेज के अंदर एक क्लब स्टार्ट करना है, Google developer student club, जिसके अंदर आपको अपनी एक टीम बनानी है, जिसके अंदर कोर टीम मेंबर्स होंगे और भी फैकल्टी एडवाइजर भी होंगे जो आपके लिए सपोर्ट के लिए रहेंगे। ठीक है, साथ में आपको हर एक पर्टिकुलर टाइम टू टाइम आपको एक होस्ट, मतलब आपको एक इवेंट भी होस्ट करना होगा as a gdsc lead, और आपको साथ में बहुत सारे लोकल पार्टनर्स के साथ प्रोजेक्ट्स भी बिल्ड करने होंगे और चीज़ें भी आपको सीखते रहनी होंगी। ठीक है, और यहाँ पे आपको फ़ायदा क्या मिलने वाला है being a leader of GDSC, तो यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि आपको प्रोफेशनल ग्रोथ मिलेगी, आप एक्सेस कर पाओगे कम्युनिटी मैनेजमेंट ट्रेनिंग को, साथ में आपको बहुत सारी नॉलेज मिलने वाली है एज अ लीडर कैसे काम करते हैं, और आपको बहुत सारा कम्युनिटी ग्रोथ भी मिलने वाला है, आपको नेटवर्क ग्रोथ भी मिलने वाला है, आप बहुत सारे world wide gdsc lead है उनसे आपको कनेक्ट करने का मौका मिलेगा, बहुत सारी चीज़ों को सीखने का मौका मिलेगा आपको इस प्रोग्राम के जरिए, और लास्टली आपको कम्युनिटी लर्निंग तो मिल ही रही है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिया वालों के लिए जो फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल है वो लास्ट डेट है इसके अंदर रजिस्टर करने के लिए। तो चाहो आप रजिस्टर कर लो। रजिस्टर करने में कुछ नहीं जाता यार, आपको सिंपली एक आइडिया हो जाएगा कि कैसे एप्लीकेशन हमें फिल करना है, कैसे हमें पार्ट लेना है, कैसे चीज़ें हमें ऑर्गेनाइज करनी है। तो एटलीस्ट आप रजिस्टर जरूर कर लो, सिलेक्ट होना ना होना वो बात की बात है, ठीक है। तो एटलीस्ट आप रजिस्टर जरूर करना, एटलीस्ट आप ट्राई तो करो एक बार, ठीक है। तो अगर आप चाहो, अगर आपको लीड बनना है तो आप चाहो तो आपके जो आसपास में जो भी कोई Google developer student club है, आप उनके साथ पार्टनरशिप करके आप कोई भी ऑर्गेनाइज, कोई भी या फिर इवेंट ऑर्गेनाइज करा सकते हो और एज ए एक्सपीरियंस गेन कर सकते हो, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। उसके बाद आप चाहो तो यहाँ पे gdsc का फॉर्म फिल कर सकते हो नेक्स्ट ईयर या फिर एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल पे यहाँ पे फॉर्म ओपन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली Criteria क्या है कि आपको यहाँ पे फिल करना है, तो Criteria ये है कि यार आपके पास मिनिमम एक ईयर बचा होना चाहिए आपके ग्रेजुएशन में, आप अंडर ग्रेजुएट हो या फिर एक ग्रेजुएट प्रोग्राम में आप एनरोल होने चाहिए, साथ में आप इस प्रोग्राम के अंदर आप अपना वन ईयर डेडिकेट कर पाओ, तभी आपको इसके अंदर रजिस्टर करना है, ठीक है। तो एज आप कॉलेज स्टूडेंट हो तो मैं तो कहता हूँ कि आप बिल्कुल इसके अंदर पार्टिसिपेट करो और आप, मुझे पता है कि आप वन ईयर निकाल पाओगे आराम से, ऐसे कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं है, ठीक है। और आपको पैशनेट होना चाहिए, आपको इम्पैक्ट क्रिएट करना है कम्युनिटी के अंदर, तो इसके लिए भी आपको बहुत ज़्यादा पैशनेट होना चाहिए कि आप चीज़ें ऑर्गेनाइज कर पाओ, समझ पाओ और अच्छे से डिलीवरी कर पाओ सब चीज़ों की, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने बता रखा है कि आपको स्ट्रॉन्ग टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, आपको मतलब स्ट्रॉन्ग आपको टेक्निकल होनी चाहिए, टेक्निकल स्किल्स आपके पास होनी चाहिए स्ट्रॉन्ग। मतलब ये ऐसा भी नहीं है कि आपको बहुत ही बहुत ही एडवांस लेवल चाहिए। आप अगर आप बेसिक, आप डिसेंट लेवल के आपको पास टेक्निकल स्किल है तो आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको, इवेंट प्लानिंग कैसे करते हैं और कैसे किसी टीम को लीड करते हैं, इसके बारे में आपको थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए। नहीं भी है तो भी अप्लाई करो, आप धीरे धीरे सीख जाओगे सारी चीज़ों को। और आपके पास थोड़ा बहुत कनेक्शन होना चाहिए लोगों डेवलपर कम्युनिटी से, तो ये सब आप सिंपली कर सकते हो। और आपके पास हाँ, आपको हर एक मंथ में कोई ना कोई इवेंट कराना पड़ेगा या फिर आपको एटलीस्ट तीन महीने में एक इवेंट कराना पड़ेगा अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो तो, ठीक है। अब यहाँ पे कम्युनिटी गाइडलाइंस पढ़ सकते हो, यहाँ पे सारी डिटेल्स बेसिक चीज़ें दिखी दी हुई हैं कि आपको यहाँ पे नाइस रहना है, रिस्पेक्टफुल रहना है और आपको कोलैबोरेटिव नेचर रखना है अपने पास, ठीक है। और आपको ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आपको पार्टिसिपेट करना है जितने भी इवेंट रिलीज होते हैं। और आपको यहाँ पे थोड़े बहुत यहाँ पे गाइडलाइंस दी हुई हैं और कम्युनिटी चीज़ें दी हुई हैं। तो अब बात करते हैं लास्टली आपको रजिस्टर कैसे करना है। तो जैसे आप इस अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, ठीक है, जहाँ पे आपको सिंपली लॉगिन करना है अपने गूगल आईडी से। यहाँ पे लॉगिन विद गूगल करना और आपके सामने बेसिक डिटेल्स फॉर्म खुलेगा। जो भी जो भी सिंपल फॉर्म होता है वैसे खुलेगा। आपका first name, last name, phone number, mobile name, सारी डिटेल्स आपसे ली जाएंगी। उसको आपको फिल करना, अच्छे से फिल करना। आप चाहो तो आंसर फिल करने के लिए गूगल की भी हेल्प ले सकते हो, क्योंकि ये जो आपका प्रोफाइल है अच्छे से रिव्यू करेंगे, फिर आपको ईमेल पे ये कांटेक्ट करेंगे कि आपका फाइनली जो आप सिलेक्ट हुए हैं या फिर नहीं हुए हैं, ठीक है। तो एटलीस्ट आप रजिस्टर जरूर करो, क्योंकि इससे आपको एक बार एक्सपीरियंस मिल जाएगा क्या क्या चीज़ें मैंने लास्ट टाइम गलती की, जो जिससे आप सीख पाओगे कि नेक्स्ट ईयर मुझे कैसे अप्लाई करना है इन सब चीज़ों के अंदर, ठीक है। तो ये था बेसिक सा डिटेल्स इस इवेंट से रिलेटेड। आपको फिर भी कोई डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। और दोस्तों बस लास्ट बट नॉट लीस्ट आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।